5. Amazon ये मशिन आगे से बिल्कुल किसी बुल्डोजर जैसी दिखती है लेकिन इसके पीछे एक ऐसा मेकनिजम लगा हुआ है जो खेत की जुताई करता है ये आम 360 डिगरी गुमने वाले चकरों से बनाया हुआ है जो तेजी से गुमते हुए मिट्टी को पलर देता है खेतों में वगी गास को नीचे की ओर और मिट्टी को ऊपर की ओर बेच कर ये चुटकियों में खेत के कलर को पीले से काला कर देता है इस मशिन को आप आसानी से किसी बुल्डोजर की तरह रास्ते पर भी चला सकते है इस ट्रक में टायर्स की जगट टैंक की तरह ट्रैक प्लेट्स लगे हुई है खेत में मौझद पुरानी और अंचाही लकडिया या गास फुस को निकालने के लिए इस ट्रक को बनाया गया है जो अपने पावरफुल ब्लेड से लकडियों को काट कर अपने अंदर रोल कर लेता है ये उटाय हुई जाडियों को बंडल बना कर बाहर फिकता है ये ट्रक आपको खेत साफ करने के लिए काफी मददगार साबित होगा इस मशिन को पेट से नीचे गिरे हुए फ़लों को इकटा करने के लिए बनाया गया है इसके नीचे की तरफ हरिजोंटल गूमने वाले ब्लेड लगाया है जो खेत में गिरे हुए फ़लों को बिना किसी नुकसान पहुंचाए मशिन की तरफ डगेल देते है फिर मशिन में लगा हुआ इलेवेटर उन फ़लों को कीच कर उपर के कंटेनर में स्टोर कर देता है ये काम इंसान द्वारा अगर किया जाए तो काफी महंगा और टाइम कंजुमिंग साबित होगा लेकिन ये मशिन फ़लों को जमा करने का काम चंद मिनिटों में और चुटकियों में कर देती है है ना कमाल की मशिन नंबर दो बॉम फिचरो बॉम फिचरो को स्पेशली पौधों की कटाई के लिए बनाय गया है कुछ खेत आकार में बहुत विचाल और बड़े होते है जो हजारों हेक्टर में फैले होए होते है इन खेतों से एक टाइम में 1.6 मिलियन कौटन निकला जाता है इस प्रोसेस के लिए बॉम फिचरों का इस्तमाल किया जाता है जिसके सामने 6 चोटी प्लेट्स कौटन को आसानी से निकल देती है जिसमें रुई के अलावा कच्रा या फिर पौदे का कोई भी पार्ट नहीं आता ये कौटन को काटने के बाद उसे अपने अंदर लेकर उसका बंडर बनाती है जो इस ट्रक के पीछे स्टोर करती है जिससे कौटन को ट्रांसपोर्ट करना काफी आसान हो जाता है इस मशिन का इस्तमाल खेत में लगाए हुई फसल की जड़ों में मौझूद मिट्टी के गट्टों को तोड़ने के लिए बनाई गया है ये मशिन खेत में लगाए हुई फसल की जड़ों में मौझूद मिट्टी के गट्टों को तोड़ने के लिए बनाई गया है ये ट्रक खेत के अंदर जाते ही अपने आम्स को खोल देता है जो फसल को किसी भी तरीके का नुकसन नहीं पहुँचाते और बिना नुकसन पहुँचाए ये मिट्टी को हलका कर देती है ये वाव कई एक कमाल की मशिन है इसके टायर्स भी इसी प्रकार के बनाए गये है जो फसल के बीच में से आसानी से उसे तकलिफ दिये बिना चल सकते है तो दोस्तो आपको इन में से कौन सी मशिन सबसे बढ़िया लगी हमें कमेंट में ज़रू बताना और क्या इन मशिनों को बारत में भी लाना चाहिए या नहीं हमें कमेंट करके ज़रू बताना मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्क